हाँ जी, नमस्कार फ्रेंड्स, सुथार एजुकेटर के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। मेरा नाम है विक्रम सुथार और आज हम देखने वाले हैं 14वीं विधानसभा जो 2019 के अंदर जो विधानसभा हुई थी उसके अंदर जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स और उस पर बनने वाले जो एमसीक्यूज़ हैं वो हिंदी के अंदर। ठीक है, एक बात और आप ध्यान रखें, अगर आपने मेरे पिछले दो लेक्चर नहीं देखे हैं तो वो भी आप देख लीजिए, जिसके अंदर मैंने काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है विधानसभा से रिलेटेड वो करवा रखे हैं, हरियाणा विधानसभा से रिलेटेड। मैंने सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पीछे लिए गए हैं उनको ही कंसीडर किया है। ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ी सी थ्योरी आप जान लें। इनको स्टार्ट हुआ था अक्टूबर के अंदर, अक्टूबर 2019 के अंदर ये जो हुई थी, चुनाव भी हुआ था और इसका result आ गया था, जिसके अंदर बीजेपी को 40 सीटें मिली थी, कांग्रेस को 31 मिली थी, जेजेपी को 10 मिली थी, निर्दलीय जो थे उनको 7 मिली थी। ठीक है, और एक मिली थी इनेलो को, आईएनएलडी को एक मिली थी, और एक हमारे गोपाल कांडा हल, हलोपा से, सिरसा से है वो, एक इनको मिली थी। ठीक है, ये सीटें कुछ मिली थी जिसमें सबसे ज़्यादा जो शेयर था वो बीजेपी का था और बीजेपी ने निर्दलियों के साथ मिलकर सरकार जो है वो बना ली थी। ये बात समझ में आ गई। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये देख लीजिए। देखिए, सबसे बड़ी जीत थी, बड़ी जो जीत थी वो किसकी थी? वो थी जी भूपेंद्र सिंह हुड्डा की, सबसे बड़ी। और सबसे छोटी जीत अगर मैं बात करूं तो वो थी गोपाल कांडा की। ठीक है, बड़ी जीत, सबसे बड़ी जीत भूपेंद्र सिंह हुड्डा की और सबसे छोटी जीत थी वो, वो गोपाल कांडा जी, गोपाल कांडा की थी। और एक ही गांव जिसमें सबसे ज़्यादा विधायक जो निकले थे वो थे चौटाला से, चौटाला से लगभग 5 विधायक निकले थे। ठीक है, एक ही गांव थे जिसने 5 विधायक दिए थे। ये बातें आपको समझ में आ गई। चलिए मैं इसको क्लियर कर देता हूँ और बाकी पॉइंट्स मैं आपको साथ-साथ बताता रहूँगा। तो सबसे पहला पॉइंट देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर। चुनाव आयोजित हुए थे 21 अक्टूबर को और इसका जो परिणाम घोषित हुआ था वो 24 अक्टूबर को हो गया था। इसके बाद में देखिए आप, भाजपा को 40 सीटें मिली थी, वो लगभग 36.5% था टोटल का। उसके बाद में कांग्रेस को 31 सीटें मिली थी, वो 28.1% था टोटल वोट का। उसके बाद जजपा को मिली 10, जो 14.2 वोट शेयर था। इनेलो को मिली सीटें 1, उसके बाद में हलोपा को मिली सीटें 1, उसके बाद में निर्दलीय को सीटें मिली 7। उसके बाद में देखिए सबसे बड़ी जीत थी वो भूपेंद्र सिंह हुड्डा की थी, रोहतक से चुनाव लड़ते हैं ये। सबसे छोटी जीत गोपाल कांडा की, सिरसा से चुनाव लड़ते हैं। उसके बाद में देखिए सबसे युवा एमएलए जो थे वो थे दुष्यंत चौटाला। ठीक है, बैकग्राउंड में जो आ रही है आवाज़ उनके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ क्योंकि आ, बिल्कुल साइलेंट रूम अवेलेबल नहीं है फिलहाल, तो आप इसको तो इग्नोर करें, सिर्फ अपनी इसके ऊपर ही ध्यान दें। सबसे युवा एमएलए हमारे कौन थे? दुष्यंत चौटाला जी, इकतीस साल की उम्र से। उसके बाद में सबसे बुजुर्ग जो थे वो थे रघुवीर कादियान, पचहत्तर साल की उम्र के थे, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट आप देख लीजिए, चौदहवीं विधानसभा की औसत उम्र चौपन पॉइंट आठ परसेंट, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। ये देखिए नेक्स्ट पॉइंट, लगातार पांचवीं बार चुनाव जीतने वाले दो विधायक थे हमारे भूपेंद्र सिंह हुड्डा और रघुवीर कादियान, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको याद रखेंगे। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबसे बड़ी जीत और सबसे छोटी जीत, ये आपसे पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये रहा आपकी स्क्रीन पर। चौदहवीं विधानसभा में कुल महिला विधायकों की संख्या जो थी वो थी नौ। कितनी थी जी? नौ, जिसमें से पांच कांग्रेस के थे, पांच कांग्रेस के थे। हाँ जी, नेक्स्ट पॉइंट आप इसकी तरफ ध्यान दीजिए। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? नेक्स्ट पॉइंट है चौदहवीं विधानसभा में जो प्रोटेम स्पीकर बनाए जाते हैं वो रघुवीर कादियान जी को बनाया गया था, ये बात भी आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट्स की ओर, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। वो है जी चौदहवीं विधानसभा में सर्वाधिक विधायक देने वाला गांव चौटाला, पांच विधायक दिए थे, आपको मैंने ये बता दिया है। चौदहवीं विधानसभा में भाजपा के कितने विधायक दोबारा चुनकर आए थे? तो विधानसभा में भाजपा के इक्कीस जो थे वो दोबारा चुन के आए थे और पंद्रह कुछ ऐसे दिग्गज नेता थे जो हार गए थे चुनाव को, ठीक है। अब कुछ बातें और देख लीजिए। इसमें सबसे अमीर जो विधायक थे, अमीर विधायक है वो महम से थे बलराज कुंडू। बलराज कुंडू तो वो सबसे अमीर विधायक थे। उसके बाद में सबसे गरीब की अगर मैं बात करूं तो वो हमारे वाल्मीकि जी थे, इसराना से थे वो, इसराना से उन्होंने चुनाव लड़ा था, वो सबसे गरीब थे। ये बात भी आपको याद रखनी है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। सबसे अमीर विधायक बलराज कुंडू महम से, सबसे गरीब बलवीर वाल्मीकि जी इसराना से। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर। राज्य में कितने साल बाद सत्ता में गैर कांग्रेसी सरकार बनी? तो ये तिरपन साल बाद बनी। कितने साल बाद? तिरेपन साल बाद कांग्रेस को हटा के कौन सी सरकार बनी जी? बीजेपी प्लस जेजेपी। ये बात भी आप याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? हरियाणा विधानसभा में तिरपन वर्ष पुराने ओथ रजिस्टर, ओथ रजिस्टर देखिए ओथ किसको कहते हैं हम, जिसमें हम बोलते हैं शपथ।
शपथ जिसमें लेते हैं। देखो, शपथ कई बार ये पूछ लिया जाता है, शपथ लेने की जो प्रक्रिया है वो संविधान की किस अनुसूची में दर्ज है, ठीक है, तो वो तीसरी अनुसूची में दर्ज है। कौन सी? तीसरी अनुसूची। संविधान में टोटल बारह अनुसूचियां हैं, जिसमें तीसरी अनुसूची के अंदर शपथ के बारे में पूरा ज्ञान दिया गया है। तो अगर आपने अनुसूचियां याद करनी है तो मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप मेरे प्लेलिस्ट के अंदर जाके उसे देख सकते हैं और बड़ी ही मज़ेदार ट्रिक्स हैं और साथ में उसके साथ में एम सी क्यूज़ भी दे रखे हैं, ठीक है। अगर आपको मेरा तरीका और मेरा जो कंटेंट है ये अच्छा लग रहा है तो मेरे चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर भी करें और कमेंट करना ना भूलें, ठीक है। तो चलिए इतनी बातें तो हो गई, इसके साथ हम बढ़ते हैं आगे। ये मैं क्लियर कर देता हूँ, ये लीजिए। हाँ जी, ये पूछा है अभी ओथ रजिस्टर जिसको बदला गया था उसमें कुल कितने विधायकों के हस्ताक्षर है, तो वो ग्यारह सौ उनहत्तर की है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस ओथ रजिस्टर को इन्होंने बदल दिया है अब, जिसके अंदर ग्यारह सौ उनहत्तर तब तक ले लिए गए हैं तिरपन सालों के पिछले। अब देखिए चौधरी चौदहवीं जो विधानसभा है उसके अध्यक्ष कौन है? श्री ज्ञानचंद गुप्ता जी थे, जिनको पंचकुला से इन्होंने चुनाव लड़ा था, उस वक्त इनको बनाया गया था। चलिए आपके लिए एक कमेंट है, अभी अध्यक्ष कौन है ये भी बताएं, क्या ज्ञानचंद गुप्ता जी हैं या कोई और है? उपाध्यक्ष श्री रणवीर जी गंगवा को बनाया गया। उसके बाद में देखिए नेक्स्ट पॉइंट, अंग्रेजी में शपथ ली थी कितने ने? आठ विधायकों ने अंग्रेजी में शपथ ली थी। उसके बाद में संस्कृत के अंदर कितने ने ली थी? तीन विधायकों ने संस्कृत में ली थी। उर्दू में ली थी दो ने, और पंजाबी में दो ने, ठीक है, सॉरी उर्दू में एक ने ली थी और पंजाबी में दो ने ली थी। ये भी बात आप याद रख सकते हैं। और तिरेपन विधायक जो थे उन्होंने हिंदी में अपनी शपथ ली थी। कितने? तिरेपन ने। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए आप। नेक्स्ट आपके सामने राज्य का सर्वाधिक ऊंचा मतदान केंद्र कौन सा था? दामन गांव। कौन सा जी? दामन गांव, कालका से पंचकुला के अंदर है ये। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है, इसको याद रखेंगे आप। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की ओर। ये रहा आपकी स्क्रीन पर। सबसे अधिक पच्चीस प्रत्याशियों ने चुनाव लड़ा था, किससे? हांसी विधानसभा से। हांसी से, हांसी से सबसे ज़्यादा विधान जो विधायक थे उन्होंने चुनाव लड़ा था पच्चीस प्रत्याशियों ने, और सबसे कम लड़ा था जी पंचकुला से। तो पंचकुला से पंच आ रहा है तो पाँच ही विधायक थे जिन्होंने वहाँ से चुनाव लड़ा था। ये रहा आपकी स्क्रीन पर। सबसे कम छः प्रत्याशी, इसके ऊपर पाँच कर लीजिएगा जी, माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे पाँच कर लीजिएगा। पाँच विधायकों ने लड़ा था अम्बाला कैंट से। ये पाँच पंचकुला है, अम्बाला कैंट से छः ने लड़ा था, तो ये भी आप कर सकते हैं। इस पॉइंट को आप करेक्ट कर लीजिएगा, माफ़ कीजिएगा मुझे, इसको आप करेक्ट कीजिएगा। पाँच पंचकुला से लड़ा था, इसको मैंने इस तरह से याद रख रखा था। बाकी इसको मैं क्रॉस चेक कर लूँगा एक बार पॉइंट को।
इसका सही आंसर क्या है, एक बार इसे आप लीव करें, इसको आप एक बार लीव कर सकते हैं, एक बार लीव करें। कल जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा शाम को, मैं उसके अंदर आपको ये कंफर्म करके बता दूंगा भी इसका आंसर एग्जैक्ट क्या था, ठीक है। मेरे अंदाजे से तो पंचकुला था जिसके अंदर पाँच विधायक थे। चलिए कोई बात नहीं, नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं हम। राज्य के वर्तमान डिप्टी सीएम का विधानसभा क्षेत्र कौन सा है? उचाना कला है। चलिए नेक्स्ट, किस मुख्यमंत्री के समय में, हाँ जी ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको मैं सारा क्लियर करके एक बार आपको बता देता हूँ इसके बारे में भी। ये लीजिए, हाँ डिप्टी सीएम बनाया गया था किसके? राव वीरेंद्र सिंह की सरकार में सबसे पहले जो डिप्टी सीएम बनाए गए थे। उसके बाद में देखिए डिप्टी सीएम किसको बनाया गया था, वो बनाया गया था जी चांद राम को। किसको? चांद राम को फर्स्ट डिप्टी सीएम बनाया गया था। और उनका निर्वाचन क्षेत्र तो जहाँ वो था झज्जर। कौन सा? झज्जर था उनका निर्वाचन क्षेत्र, जो कि एक आरक्षित सीट है हरियाणा में, आरक्षित सीट है हरियाणा में। ये बात भी आप याद रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं, आज का सेशन यहीं हम ख़त्म करते हैं और जो इसका नेक्स्ट पार्ट होगा वो आज शाम को अपलोड कर दिया जाएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। और एक बात मैं आपको बता देता हूँ, मैं ये पूरी की पूरी haryana gk इसी तरह 10-10 मिनट के लेक्चर के अंदर कंप्लीट करने वाला हूँ और सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं लेके आने वाला हूँ। अगर मेरे चैनल आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं, ठीक है, पीडीएफ चाहते हैं तो आप मुझे आ, सुथार एजुकेटर, सारा कैपिटल के अंदर है ये, ये टेलीग्राम चैनल है मेरा, उसके ऊपर जुड़ सकते हैं और आप मुझे वहाँ पर मैसेज कर सकते हैं। मैं आपको इन सभी की जो पीडीएफ है वो प्रोवाइड कर दूंगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।